Hello, good evening students. How are you? Hope all of you are doing well. Myself Bhavani Singh Jadon, the faculty of Biology and EVS, and I hereby welcome all of you on Exampur Teaching School. तो स्वागत है आप सभी का exampur teaching school पे, जहां पे बेसिकली आपकी तैयारी करवाई जा रही है आगामी UPTET परीक्षा की, और साथ ही साथ में 10 बजे से आपकी करवाई जाएगी आगामी होने वाले शिफ्ट में जो भी आपके सीटेट के पेपर है उनके संभावित प्रश्न। तो एक बार जरा सारे लोग जुड़ जाइए और जल्दी से फटाफट, ठीक है, शेयर कर दीजिए या फिर स्प्रेड कर दीजिए मैसेज की आला रे आला, पता नहीं कौन आला, वो है काला। जोहार, अरे जोहार, तुम जो वर्ड बोलते हो ना जोहार। तो जैसा कि आपसे प्रॉमिस किया था कि जैसे ही आपका पहला पेपर हो जाएगा आपकी UPTET की क्लासेस में वापस से ईवीएस की चालू कर दूंगा। There is not an issue for that. तो तैयार हो UPTET वालों? सर जी टीजीटी मैथमेटिक्स के लिए अभी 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 इतना कैसे जागूंगी, सो जाना, कोई दिक्कत नहीं है, नींद पहले पूरी होनी चाहिए। सर मेरा एग्जाम 20 को है, गुड लक फॉर that. नमस्कार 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 नमस्कार, गुड लक बेटा देवेंद्र, ठीक है, अगर तुम्हारा एग्जाम 20 को है, गुड लक गुड लक, बहुत अच्छे से पेपर देना, ठीक है। जहां तक है अब टेक्निकल कोई एरर नहीं आनी चाहिए। मैं तो नहीं हूँ काली, मैं तो गोरी हूँ। तो गाना गाओ बैठ के, मैं इतनी सुंदर हूँ, मैं क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ। सर जी सीटेट के लिए परिता नौटियाल सीटेट के लिए 10 बजे से क्लास चलेगी, 10 से 11 सीटेट रहेगा, ठीक है। कुछ अपने बच्चे UPTET वाले भी है ना, उन्हें गुस्सा नहीं करना ना, वो भी तो है नन्हे मुन्ने चुन्ने बेचारे, ठीक है, वो कहाँ जाए, ठीक है, कहाँ से ईवीएस पढ़े, बाकी सब जगह तो वो एक ही जैसी ईवीएस पढ़ा दी जाती है, ठीक है, सीटेट जैसी। तो तुम्हें कुछ स्पेशल, मेरा 29 को good luck good luck good luck good luck, मेरा 21 को good luck good luck good luck good luck, ठीक है। सर जी कौन सी मंदिर में पुजारी बने हो सर जी? ठीक है, मेरा मंदिर है, मेरा ही मंदिर है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज की आपकी क्लास, ठीक है। आज की आपकी क्लास का पहला क्वेश्चन जो है वो ये पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन दुनिया में सबसे अधिक संकटग्रस्त प्रजाति हो। अब देखो, आपने पढ़ लिया संकटग्रस्त प्रजाति, ठीक है, का मूल्यांकन कर रही है, ठीक है। मतलब आपने कितना पढ़ लिया, ठीक है। जल्दी क्वेश्चन करने का तरीका क्या होता है कि आपने पढ़ लिया कि भैया यहाँ पे लिखा हुआ है रेड लिस्ट, ठीक है, रेड लिस्ट मतलब लाल सूची। तो आपको पता है रेड लिस्ट है तो एक ही ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है जो रेड लिस्ट आपकी पब्लिश करती है और एक बुक के अंदर करती है जिसको हम बोलते हैं रेड डेटा बुक, ठीक है, रेड डेटा, लाल किताब। आज वालों का कब होगा सर जी? आज वालों का जल्द ही एक नोटिफिकेशन आ जाएगी, सीटेट जल्द ही नोटिफिकेशन चालू करेगा। चलो तो आंसर क्या होगा इसका? World Wide Fund for Nature, प्रकृति के लिए World Wide Fund, International Union for Conservation of Nature, प्रकृति के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, या वर्ल्ड कंजर्वेशन मॉनिटरिंग सेंटर, विश्व संरक्षण निगरानी सेंटर केंद्र। सर टीजीटी के लिए न्यू बैच कब तक लाएंगे? जल्द ही, जल्द ही लाएंगे। चलिए तो answer to this question will be क्या हो सकता है? आपको पता है कि भैया एक ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, जो लोग नहीं है एप्लीकेशन के बच्चे नहीं है, एप्लीकेशन वालों को तो बताया हुआ है, जो लोग एप्लीकेशन के बच्चे नहीं है वो क्या करेंगे, अपने साथ एक पेन और एक कॉपी रखेंगे और जो चीज मैं नोट करवा रहा हूँ वो नोट करते जाए, ठीक है। 1948 में, ठीक है, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में ये ऑर्गेनाइज हुआ था, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में, ठीक है। अब बिट्टू को बिट्टू बुलाते हैं तो ग्लैंड को क्या बुलाएंगे? ग्लैंड, गा आधा गा ला आ की मात्रा न ड, ठीक है, तो ग्लैंड, ठीक है, स्विट्जरलैंड में, स्विट्जरलैंड में स्थापित हुआ था। इस संघ का नाम है IUCN, इसका एक और नाम है World Conservation Union, that is WCU। तो ये बेसिकली आपका, हाँ यूपीटेट अभी करा रहा हूं, फिर 10 बजे से सीटेट की क्लासेस स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो ये बेसिकली आपका एक क्या करती है, ठीक है, एक बुक पब्लिश करती है जिसको अपन बोलते हैं लाल किताब। अगर आपको देखनी है लाल किताब तो वो कुछ ऐसी होती है, रेड डेटा बुक, ठीक है। इस लाल किताब के अंदर आपकी, ठीक है, 9 डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की स्पीशीज को क्या किया गया है, वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का जो उत्तर होगा वो होगा आपका क्या, that is B, International Conservation for Union of Nature, International Union for Conservation of Nature, प्रकृति के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ, ठीक है। कौन सी सन में हुई थी सर? हम लोग क्या जिंदगी भर सीटेट और यूपीटेट ही देते रहेंगे? नहीं, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन, ओ मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। चलिए, तो answer to this question will be 1964। 1964, 1964 में आपकी पहली लाल किताब पब्लिश करी गई थी। ठीक है, क्लियर है सर? आपका लुक चाइना गेट के जगीरा से मिलता है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। ठीक है, मेरे मन को भाया, मैं चिकन फाड़ के खाया। चलो नेक्स्ट थिंग is अगला क्वेश्चन। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है निम्नलिखित में से ग्रीन हाउस गैस की पहचान करें। ठीक है, कि आपकी ग्रीन हाउस गैस आपकी कौन सी नहीं है। ठीक है, गैर ग्रीन हाउस गैस, गैर ग्रीन हाउस गैस मतलब non green house gas, methane, nitrous oxide, sulphur hexafluoride, carbon monoxide. तो आपको पता है ग्रीन हाउस इफेक्ट एक फिनोमिना होता है, एक प्रकरण होता है जिसके द्वारा आपकी जो पृथ्वी रहती है, पृथ्वी का तापमान निर्देशित किया जाता है। जल्दी जल्दी करने है भाई, सर ये टकलू नहीं होने देंगे। नहीं नहीं, सब होने देंगे, टेंशन मत लो। प्रतिज्ञा जी कहाँ है आपका सेंटर, प्लीज टेल मी। क्यों तुम दिलवाने ले जाओगे प्रतिज्ञा जी को, अपना पेपर नहीं देना तुम्हें। चलो, तो answer to this question will be, देखिए मीथेन भी है, नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड NOx ये भी है, ठीक है, सल्फर हेक्साफ्लोराइड ये तो सबसे खतरनाक है, तो कौन सी नहीं होगी? Carbon monoxide is a non green house gas. ठीक है, तो D will be the right answer कि ये आपकी एक हरित गृह प्रवाह गैस नहीं है। ठीक है, तो बहुत सारी हरित गृह प्रवाह गैस होती है जिसमें मुख्य कार्बन डाइऑक्साइड होती है, मात्रा में सबसे ज्यादा आपकी कौन सी होती है? ठीक है, आपकी मात्रा में सबसे ज्यादा आपकी जलवाष्प होती है। अगर आपकी दक्षता में पूछा जाए, पोटेंशियल में पूछा जाए, और सारी प्राकृतिक गैसें हैं तो सारी प्राकृतिक गैसें में दक्षता ज्यादा किसकी होती है? मीथेन की। बट अगर आर्टिफिशियल गैस भी मेंशन है ऑप्शन में तो सल्फर हेक्साफ्लोराइड की सबसे ज्यादा होती है, और अगर सल्फर हेक्साफ्लोराइड ना मिले ऑप्शन में तो नाइट्रोजन ट्राइफ्लोराइड की सबसे ज्यादा होती है। क्लियर है? तो ये पॉइंट कुछ दिमाग में अपने बिठा ले। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये पूछता हुआ कि ये तो मैंने कईयों बार करवाया, कईयों बार। वन उल्लू, वन उल्लू किसे कहते हैं? वन उल्लू, वन उल्लू, the farmer of forest. तो वन उल्लू किसे कहा जाता है? The farmer of forest. Sir आप पंडित जी है? हाँ, चिकन पाड़ने वाले पंडित जी।
UPTET की बाकी क्लासेस कब से होंगी? जल्द ही स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो very good, answer to this question will be hornbill जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं? The farmer और फॉरेस्ट, ठीक है। तो जो हॉर्नबिल पक्षी है, ये आपका हॉर्नबिल ऐसा दिखता है, इसको हम फॉरेस्ट के किसान बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इस पारिस्थितिकी शब्द जो है 1866 में एक वैज्ञानिक ने दिया था, जिसका मतलब होता था आइकस। आइकस मतलब आपका, ठीक है, एनवायरमेंट या फिर आपकी सराउंडिंग, लोगस, लोगस मतलब उसकी स्टडी, तो आइकोलॉजी बोला जाता था पहले, आइकोलॉजी, ठीक है, जिसको इंग्लिश में आपने इकोलॉजी में कन्वर्ट कर दिया। तो who coined the term ecology? Darwin, Whittaker, Tansley या Ernst Haeckel? Who coined the term ecology? हाँ जी बेटा कोमल गुलाटी कर दिया। तो very good, answer to this question will be, ठीक है, आपका अर्नस्ट हेकल। अर्नस्ट हेकल ने आपका, ठीक है, इकोलॉजी टर्म दिया, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन इकोसिस्टम पूछा होता तो इकोसिस्टम वर्ड आपका दिया था किसने, ठीक है, पारिस्थितिकी तंत्र या पारितंत्र जो शब्द दिया था वो आपके टेंसले ने दिया था। विटेकर, विटेकर के बारे में कभी भी आपका पूछा जाए, ठीक है, अगर आपका एनवायरमेंट से पूछा जाएगा तो पूछा जाएगा इकोलॉजिकल बायोडाइवर्सिटी किसने आपका बताया था, ठीक है। तो इकोलॉजिकल बायोडाइवर्सिटी, पारिस्थितिकी जैव विविधता के बारे में जो बताया था अल्फा बीटा गामा, ठीक है, कि पारिस्थितिकी जैव विविधता अल्फा बीटा गामा तीन प्रकार की होती है विविधता, वो आपका बताया था वो विटेकर ने। चार्ल्स डार्विन का इकोलॉजी में कोई स्पेशल रोल नहीं है, वो आपके एवोल्यूशन के फादर, ठीक है, उत्पत्ति के जनक कहलाए जाते हैं, ठीक है। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर जो है वो होगा आपका क्या, D D D D D. Next thing is Stockholm convention, ठीक है, एक विश्व स्तर पर ट्रीटी है जो कि डैश को खत्म करने पर केंद्रित करता है। कई बार करवाया, डर्टी डजन्स बताए थे आपको, 12 अलग अलग प्रकार के प्रदूषक होते हैं जिनको रोकने के लिए स्टॉकहोम कन्वेंशन हुआ था, ठीक है। तो ये जो स्टॉकहोम कन्वेंशन है 1974 वाला नहीं है, it is 2001, ठीक है। तो ये बेसिकली कहाँ, मतलब किस चीज के लिए था? पॉलीथीन उत्पादों के लिए, ग्रीन हाउस गैसेस के लिए, लगातार कार्बनिक मतलब परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट के लिए, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। सर क्लियर क्यों नहीं दिख रहे क्वेश्चन, क्वालिटी बढ़ा दी। भैया मैं भी स्क्रीन पे ही देख रहा हूँ, ठीक है, मेरी भी उतनी बड़ी स्क्रीन है जितनी तुम्हारी बड़ी है। एक बार पीछे जाके वापस आओ, 360 पे करो वीडियो क्वालिटी।
ठीक है, चलिए, तो answer to this question will be, ये जो प्रश्न है इसका उत्तर है, ठीक है, organic persistent pollutant, sorry persistent organic pollutant, जो आपके पीओपीज है, और इन्हीं पीओपीज को आप डर्टी डजन्स, दूषित 12 के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो डर्टी डजन्स के बारे में आपका बेसिकली ये कन्वेंशन हुआ था, ये सम्मेलन हुआ था। ठीक है, that is आपका परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट से रिलेटेड है। नेक्स्ट थिंग is, ठीक है, तो ये सारे मेंशन्ड है पीओपीज इसमें। ठीक है, फ्लैगशिप स्पीशीज, फ्लैगशिप स्पीशीज क्या होती है? ये बेसिकली किसी भी देश की क्या होती है, राजदूत होती है, किसी भी राज्य की क्या होती है, राजदूत होती है, एम्बेसडर स्पीशीज होती है। इनको हम एज अ सिंबल की तरह यूज करते हैं, कोई जानवर पकड़ लेते हैं उसको एज ए राजदूत की तरह यूज करते हैं, मतलब वहां के सिंबल की तरह यूज करते हैं। तो आपसे पूछा गया है भारत में फ्लैगशिप स्पीशीज में कौन कौन सी जाती है। ठीक है, बंगाल टाइगर, अफ्रीकन हाथी, एशियाई हाथी। तो फर्स्ट और सेकंड सही है, सेकंड और थर्ड सही है, फर्स्ट और थर्ड सही है, या फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ही सही है। सर हिंदी में बहुत छोटा लिखा है, हिंदी में बहुत छोटा लिखा है, अच्छा हिंदी के फॉन्ट छोटे हैं ऐसा बोलो, उसके लिए मैं क्या करूं, इसमें बड़ा नहीं हो सकता। चलो आज वो कर लो, क्या बोलते हैं वो होता है ना, उसको कहते हैं ना, वो कर लेते हैं, आज एडजस्ट कर लो, ठीक है, कल मैं बड़ा करवा दूंगा। UPTET की क्लास है क्या? हाँ जी हाँ जी हाँ जी। चलिए, तो answer to this question will be, इस प्रश्न का जो उत्तर है कि जो फ्लैगशिप स्पीशीज जो राजदूत की तरह कार्य करती है, बंगाल टाइगर भी करता है, अफ्रीकी हाथी भी करता है, एशियाई हाथी भी करता है, तो D will be the right answer. D इसका क्या है, राइट आंसर है। जो लोग बोल रहे चश्मे में नहीं दिख रहा, भैया ये देखो मेरे पास भी इतना ही बड़ा मोबाइल है जितना तुम्हारे पास है, मेरे को भी इसी में ही दिख रहा और साफ दिख रहा है चश्मे से। ऐसा तो मत बोलो, ऐसा तो मत बोलो, नहीं ऐसा तो मत कहो। चलो नेक्स्ट थिंग is, चलो एक काम करते रुको एक मिनट, थोड़ा सा जूम इन हो जाएगा।
ये पीपीटी नहीं होगी ना, पीपीटी है ना, नहीं होगी पीपीटी, पीपीटी हो जाती है। अच्छा, ये तो पहली बार पता लगा मेरे को। चलो लो भैया, थोड़ा सा जूम इन कर दिया, और वो लोगो हटा देना, कोई नहीं, इंग्लिश बाद में दिखा दूंगा, इंग्लिश तो बड़ी दिखी रहे। लो ठीक है, क्लियर है। चलो नेक्स्ट थिंग is, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछता हुआ, हिंदी में पहले पढ़ लो, कहाँ गया। अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछता गया, कार्बन मोनोऑक्साइड के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है। कार्बन मोनोऑक्साइड मानव रक्त में अत्यधिक घुलनशील होती है, मतलब इसकी जो सॉल्युबिलिटीज होती है इनसाइड ह्यूमन ब्लड ये एक्स मतलब सबसे ज्यादा होती है। कार्बन मोनोऑक्साइड राष्ट्रीय AQI को मापने के लिए उपयोग में किए जाने वाले प्रदूषकों में से एक है। तो जो आपका वायु गुणवत्ता होती है, नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स जो होती है, राष्ट्रीय वायु सूचकांक जो होता है, ठीक है, वो वायु गुणवत्ता सूचकांक जो होता है, ठीक है, उसमें आपका कार्बन मोनोऑक्साइड एक प्रदूषक है, ठीक है। कार्बन मोनोऑक्साइड क्योटो प्रोटोकॉल के तहत सूचीबद्ध ग्रीन हाउस गैसों में से एक है, ठीक है। आपका कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो आपका क्योटो प्रोटोकॉल के तहत जो 6 गैसेज हुआ करती थी उनमें से एक प्रदूषक है। तो इनमें से कौन कौन से कूट सही है, फर्स्ट और second, second only, second and third या फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है। हिंदी वालों पढ़ लिया तो अब मैं इंग्लिश वालों को दिखा दूं, ठीक है। तो इंग्लिश वालों ये बोल रहा है कि which of the following statement is or are correct about carbon monoxide. Carbon monoxide is highly soluble in human blood. Carbon monoxide is one of the pollutant used to measure the national NA या फिर शॉर्ट फॉर्म में NAQI। Carbon monoxide is one of the greenhouse gases listed under the Kyoto Protocol. आपका इसमें से कौन सा सही है? सीटेट का न्यू बैच कब से स्टार्ट होगा? अभी भी न्यू बैच चाहिए तुम्हें सीटेट का? ऑलरेडी जो कंप्लीट हो चुका है उसे देख लो, उससे रिलेटेड डाउट क्लियर करते रहना। चलो तो बताओ, फर्स्ट और सेकंड सही है, सेकंड सही है, केवल सेकंड और थर्ड सही है, या फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ही सही है? एशियन और अफ्रीकन हाथी में अंतर बता दो, ठीक है। पवन प्यारे एटे वाले एशियन हाथी, ठीक है, छोटे होते हैं, अफ्रीकन हाथी बड़े होते हैं। भाई सीधी सी बात है, तुम एशियाई लोग हो, ठीक है, India comes under the part of Asia. अपनी हाइट देखना और ये अफ्रीकन जो नीग्रोज आते हैं उनकी हाइट देखना। एनबीए के जो प्लेयर होते हैं बास्केटबॉल वाले, वो लंबे से यो, Yo, you man, what are you talking about? You are talking about my giant body? Are you talking about my giant body? ठीक है, so I'll show you man at the end of the class. So like that giant, Asian elephant is small, while African elephant is very very tall. They have large ivory. Ivory, that means dant. They have large ear. ठीक है, तो उनके कान भी बड़े होते हैं, ऊंचाई भी बड़ी होती है, ठीक है, सारी चीज बड़ी होती है, ठीक है, तो ये अंतर होता है। चलिए तो बताइए क्या आंसर होगा? सीटेट सेंटर चेंज नहीं होगा बेटा। चलिए तो answer to this question will be, देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड ये वाला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड राष्ट्रीय NAQI में आती है, ये भी सही है। याद रखना जो आपकी नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स है, ठीक है, NAQI है, इसमें 8 प्रदूषक आते हैं जिसमें से कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होती है। ये भी क्वेश्चन बनाया जा सकता है कि कौन सा इनमें से आपका कौन सा प्रदूषक NAQI में नहीं आता। Carbon dioxide do not comes under the NAQI, ठीक है। Carbon monoxide Kyoto protocol, carbon monoxide कोई ग्रीन हाउस गैस है ही नहीं, ठीक है, तो ये वाला स्टेटमेंट आपका गलत हो गया, तो केवल आंसर होंगे आपके फर्स्ट और सेकंड, ठीक है, तो केवल आंसर हुए आपके कौन से, फर्स्ट और सेकंड। परिवर्तन बैच में क्या नहीं शो हो रहा, परिवर्तन बैच में क्या नहीं शो हो रहा, यूपी टेट का क्यों नहीं शो हो रहा ऐप में, प्लीज रिप्लाई मी सर। बेटा Tripti Singh, at the end of the video please do comment your problem in the message box, ठीक है, फिर उसका स्क्रीनशॉट लेके मैं टेक्निकल टीम को भेज दूंगा ताकि वो देख ले, चेक कर ले ऐसा क्यों नहीं हो रहा। चलिए नेक्स्ट थिंग is, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, ठीक है, तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये पूछते हुए कि कंसीडर the following, ठीक है, कंसीडर the following pollutant, ठीक है, आपके ये सारे प्रदूषक आपकी स्क्रीन पे दिए गए, nitrogen dioxide, sulphur dioxide, carbon dioxide, इनमें से राष्ट्रीय जो गुणवत्ता सूचकांक होता है, वायु गुणवत्ता सूचकांक होता है, उनमें से आपका कौन सा प्रदूषक नहीं आता है या फिर किसे माना जाता है, सॉरी किसे माना जाता है। चलिए बताइए। परी कहाँ है? परी उड़ गई, तुम्हें भी उड़ना है।
सर मेरा बीएड का फर्स्ट ईयर है इसलिए पूछा कब से न्यू बैच स्टार्ट होगा। तो बेटा अगली बार वाला सीटेट लियो, अभी से काय को तैयारी कर रही है, अभी से सब तैयार करके बैठ जाएगी, टॉप करेगी। चलिए, तो answer to this question will be, ठीक है, देखिए आपके सामने पूछा गया है NAQI, ठीक है, NAQI में आपके कौन कौन से पॉल्यूटेंट होते हैं, ठीक है। तो NAQI में आपके जो पॉल्यूटेंट होते हैं वो होते हैं PM10, PM2.5, NO2, SO2, NH3, PB, CO, ठीक है, 1 2 3 4 5 6 7 और एक और होता है NH3, PB, CO, NO2 और कौन सा था, O3, ठीक है। तो ये आपके टोटल 8 प्रदूषक होते हैं किसमें, नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स में, NAQI में, जिसमें देखिए ऑप्शन में कौन सा है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, ये ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड है, ये ठीक है, बट क्या यहाँ पे कोई कार्बन डाइऑक्साइड है, नहीं है, इसलिए आपका आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का फर्स्ट और सेकंड ओनली, केवल फर्स्ट और सेकंड, ठीक है। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर होता है that is आपका ए, ठीक है। सर आप इतने सीरियस क्यों हो गए पढ़ाते हुए, नहीं सीरियस हो गए, क्या करें, गांजा मार के आए अगली बार क्लास में, है क्या चाहती हो, दारू वारू पीते हुए, अरे जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है चल रहा है, चलने दो। चलो, तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर जो होगा that is a, ठीक है। तो आपकी जो NAQI है, NAQI में ये टोटल 8 प्रदूषक आते हैं, कौन कौन से, PM10, ठीक है, particulate matter 10, PM2.5, particulate matter 2.5, NO2, nitrogen dioxide, sulphur dioxide, ammonia, सीसा, कार्बन मोनोऑक्साइड और ओजोन, ठीक है। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर जो होता है that is आपका कौन सा होगा, that is आपका फर्स्ट और सेकंड ओनली, केवल। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, आपका क्वेश्चन नंबर 9, ठीक है। आपसे पूछा गया है कि भैया ये बताइए, कईयों बार किया है, ठीक है, कईयों बार किया है, गलत मत करना। इकोलॉजिकल पिरामिड ऑफ एनर्जी और प्रोडक्टिविटी is always upright, हमेशा सीधा होता है, हमेशा उल्टा होता है, सीधा या उल्टा हो सकता है, या फिर आपकी भोजन के जाल पर डिपेंड करता है, बताइए।
बताइए क्या होगा कि ऊर्जा या उत्पादक तक का पारिस्थितिकी पिरामिड जो होता है वो कैसा होता है? पीएम क्या है? पीएम क्या है? पीएम क्या है? पीएम क्या है? पीएम है प्राइम मिनिस्टर नहीं है, पार्टिकुलेट मैटर है। पार्टिकुलेट मैटर, निलंबित कण, जो धूल मिट्टी होती है, जो पर्यावरण में है तो सही बट दिख नहीं रही है, इसको अपन बोलते हैं पार्टिकुलेट मैटर, निलंबित कण, ठीक है। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का जो उत्तर है that is very good very good very good. ऊर्जा के पिरामिड की बात करी जाए, ये आपका हमेशा कैसा बनता है? सीधा ही बनता है, is always आपका अपराइट। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आपसे ये पूछता हुआ कि निम्न में से पारा से प्रभावित, ठीक है, पारा, ठीक है, पारा मतलब मर्क्यूरी, ठीक है, से प्रभावित आपका कौन सा आपका शरीर का पार्ट होता है, ठीक है। तो पारे से प्रभावित कौन सा आपका शरीर का पार्ट होता है, ठीक है, हृदय होता है, तंत्रिका तंत्र होते हैं, आंतें होते हैं या फेफड़े होते हैं, ठीक है। आपसे कायदे से पूछ रहा है मीना माता डिजीज, जैसे काली माता आती है ना, ठीक है, काली माता आती है तो तुम ठीक आ गई, ठीक है, तो वैसे मीना माता आ जाती है, मीना माता आ जाती है तो भी तुम मस्त अकड़ से जाते हो, ठीक है। तो कौन सा बॉडी का पार्ट प्रभावित होता है? हृदय, तंत्रिका तंत्र, आंत या फिर फेफड़े, बताइए। सर ये सीटेट के लिए नहीं है क्या? सीटेट के लिए 10 बजे से बेटा, 10 बजे, 10 बजे ही, 10 बजे, 10 बजे, 10 बजे, जी हाँ जी हाँ, सीटेट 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 सीटेट, 10 बजे, 10 बजे, 10 बजे। लकवा होता है सर? नहीं बेटा, लकवा अलग चीज होती है, लकवा इस पैरालिसिस, ठीक है। तो answer to this question will be, इसमें आपकी बॉडी का जो अफेक्ट करता है, बॉडी का सिस्टम, वो अफेक्ट करता है आपका कौन सा, that is nervous system, आपका तंत्रिका तंत्र प्रभावित करता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आपसे ये पूछते हुए कि निम्नलिखित में से विश्व का एकमात्र तैरता हुआ, कई बार किया आपने ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, एकमात्र तैरता हुआ जो आपका बेसिकली राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है, जहां पे आपके डांसिंग डियर पाए जाते हैं। चलो एक हिंट मैंने और दे दी कि तैरता हुआ विश्व का एकमात्र, ठीक है, उद्यान है जहां पे आपके डांसिंग डियर्स पाए जाते हैं, ठीक है, वो कौन सा है? ये आपके सामने फोटो बनी है उसकी, ठीक है, चाहे तो आप देख सकते हो। डेली होगी ये क्लास अब सर, डेली होगी, डेली होगी, डेली होगी, हाँ जी डेली होगी। 9 से 10 UPTET, 10 से 11 सीटेट। सर राजेश खन्ना को किसी ने क्या कर दिया?
उसकी वैलिडिटी कब तक है बेटा? जब तक एग्जाम नहीं हो जाता कोई भी, तब तक कोई बैच आपका नहीं हटाया जाएगा, ठीक है। Very good. Answer to this question will be Manipur में ये प्रेजेंट है और वो है आपका कीबुल लैम्जो, ठीक है, कीबुल लैम्जो, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट थिंग is अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, ठीक है। आपसे ये पूछ रहा है एक मेलाथियन, जो आपके सामने डब्बा बना हुआ है, ये मेलाथियन क्या है? ये एक वर्णक है, एक विटामिन है, एक कीटनाशक है, या फिर ये एक विस्फोटक है। फटा विस्फोटक। माता तुम श्री तुम्हारा न्यू नेम है काली माता। अरे ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे मत बोले, लड़कियों को काली माता नहीं बोलो। हालांकि थी काली माता औरत ही, बट लड़कियों को मत बोलो एटलीस्ट। है चढ़ गई छाती वाती पे तो प्राण निकल आएंगे। गाना गाओगे आत्मा छोड़ गई शरीर पुराना, दीदी तेरा देवर दीवाना। राजेश खन्ना को क्या हो गया? ये कौन है बार बार में राजेश खन्ना? राजेश खन्ना को खिलाया था किसी ने। अच्छा, राजेश खन्ना को खिलाया था किसी ने, पता नहीं, मैं तो नहीं था, इतनी मेरी श्योरिटी है, ठीक है। चलिए, तो answer to this question will be very good, it is a malathion जो है ये आपका एक कीटनाशक है, एक आपका क्या है, पेस्टिसाइड है। ऐसे याद कर लो, मलेरिया के लिए क्या है, मैलाथियन, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is, ठीक है, an example of non ionizing radiation, एक अआयनिक, अच्छा सॉरी, अआयनिक किरण का उदाहरण क्या है? ठीक है, अआयनिक किरण का उदाहरण क्या है? पराबैंगनी, पराबैंगनी, बैंगनी, ये बैगन से निकलती है, ठीक है। एक्स किरण, ये जो अपनी एक्स रही थी उससे निकलती है। अल्फा किरण ये अल्का से निकलती है, और ये बीटा किरण, तो जो पिट जाता है ना, जिसने पीटा वहां से निकली बीटा। सब मलेरिया तो प्रोटोजोअल डिजीज है, हाँ मलेरिया तो प्रोटोजोअल डिजीज है, प्रोटोडोअल बोल रहा हूँ, लोलोडाइल। तो बताइए 13 का एग्जाम आंसर क्या होगा? ठीक है, पराबैंगनी किरणें, एक्स किरणें, बीटा किरणें या फिर अल्फा किरणें, इनमें से आपका कौन सी किरण अआयनिक है जो कोई आयंस का फॉर्मेशन नहीं करती है? बताइए सर। अगर इंसेक्टिवोरस प्लांट क्या हो जाए, एक्सटिंक्ट हो जाए, तो एनवायरनमेंट पे क्या प्रभाव पड़ेगा। Very good very good very good very good. वो जो जंगल है ना, ठीक है, जहां वो मिलते हैं वहां पे इंसेक्ट्स की नंबर भी ज्यादा है। तो नेचर ने ऐसे ही मजे लेने के लिए चीजें नहीं बना रखी, नेचर ने कुछ ना कुछ तो सोच के बना हुआ था। तो एक फूड चेन का उसे क्या बनाया, हिस्सा बनाया। तो वो जो फूड चेन, या फूड चेन तो खैर होती नहीं है, कोई भी चीज फूड चेन नहीं होती, food chain are the just theories, there are always food web. तो जो भोजन का जाल है ना, वो पूरा भोजन का जाल डिस्टर्ब हो जाएगा और वो इकोसिस्टम आपका क्या हो जाएगा, चटक जाएगा। सर ग्रीन लाइट जल रही है, हाँ वो बोल रही जान दो, चलो वेरी गुड। इनमें से कौन सा आपका आयनिक रेडिएशन का पार्ट नहीं है? Answer to this question will be जो आपकी यूवी किरणें होती है, ठीक है, यूवी किरणें जो होती है, पराबैंगनी किरणें होती है, वो आपकी आयनिक रेडिएशन नहीं है। बाकी एक्स, अल्फा, बीटा, गामा ये सारी किरणें आपकी आयनिक किरणें होती है, मतलब आयनिक रेडिएशंस होती है, आयनिक विकिरण होते हैं। चलिए, चीनी, अमीनो अम्ल, न्यूक्लियोटाइड क्रमशः डैश के घटक है। Sugar, amino acid and nucleotide are the constituent of respectively polysaccharide, protein, nucleic acid, ठीक है, प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट वसा, प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट फैट्स, न्यूक्लिक अम्ल प्रोटीन पॉलीसेकेराइड, न्यूक्लिक अम्ल न्यूक्लिक एसिड प्रोटीन पॉलीसेकेराइड, या पॉलीसेकेराइड न्यूक्लिक अम्ल और प्रोटीन, पॉलीसेकेराइड न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन। हाँ बेटा, आप डेली स्टार्ट कर दिए ना। अगर राइटिंग करनी है तो ऐसे लिखेंगे, नहीं नहीं ऐसे नहीं लिखेंगे, राइटिंग करनी है तो तुम्हें पूरा एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा। सर्च करो उसके बारे में, ठीक है, मिल जाएगा तुम्हें, गूगल पे मिल जाएगा, कई सारे पेपर्स मिल जाएंगे, NCBI पे जाके सर्च कर लो। तो वेरी गुड, 14th का आंसर आपका क्या होगा, ठीक है, 14th का आंसर आपका जो पॉलीसेकेराइड्स होते हैं, ठीक है, वो चीनी मिल मिल के आपके बहुशर्कराएं बनाती है, अमीनो अम्ल मिल मिल के आपका प्रोटीन बनाता है, और न्यूक्लियोटाइड आपके मिल मिल के आपका क्या बनाते हैं, न्यूक्लिक अम्ल बनाते हैं। न्यूक्लिक अम्ल दो तरह के होते हैं, ठीक है, न्यूक्लिक अम्ल हमारे दो तरह के होते हैं, एक होता है डीएनए, एक होता है आरएनए, ठीक है। तो डीएनए और आरएनए, ठीक है, आरएनए जहां हमारी बॉडी में प्रोटीन का निर्माण करता है, वहीं न्यूक्लिक अम्ल ये बताता है कि हम सबकी शकल पापा मम्मी पड़ोसी से कैसे मिलती है, ठीक है। तो पापा मम्मी से भी मिल सकती है, पड़ोसी से भी मिल सकती है, ये सारी इंफॉर्मेशन आपकी बॉडी में जहां सेव है, ठीक है, ये आपकी बॉडी की क्या है, हार्ड ड्राइव है, जिसके अंदर आपकी बॉडी में जो भी चेंजेस आ रहे हैं वो सारी चेंजेस की क्या है, सेव है, ठीक है। तो आप इससे अपनी बॉडी के बारे में और पूरे खानदान के बारे में पता कर सकते हो, ठीक है। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का जो उत्तर है that is A. Next thing is DDT एक है, डीडीटी क्या है, डीडीटी क्या है, एंटीबायोटिक है, एक बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक है, एक गैर बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक है, या फिर इनमें से कोई भी नहीं, बताइए।
सर आप बहुत अच्छा गिटार बजाते हैं, thank you. Kabaddi में 5 प्लेयर, सॉरी कबड्डी में 7 प्लेयर होते हैं, बास्केटबॉल में 5 होते हैं, क्रिकेट में 11 होते हैं। गुरुजी मेरी भी सुन लीजिए, सुना दीजिए, कौन सा गाना सुनाओगी, कौन सा गाना सुनाओगी? 15th का बी, अच्छा जी, अच्छा अच्छा, कौन है 15th का बी वाला, जरा नाम तो देखो इसका, रुकिए। यूट्यूबर माही, और कौन था 15 का बी? गीता शर्मा, और कौन है? नेहा सिंह। एक काम करो, कल आओ मेरे से मिलना आओ, एग्जाम पर आओ, ठीक है। मैं तुम्हें थाली में ना परोस के डीडीटी खिलाऊंगा, ठीक है। डीडीटी की सब्जी, डीडीटी की रोटी, डीडीटी का रायता, डीडीटी की खीर, तुम पचा के उसे खत्म कर सकती हो। कोई भी चीज अगर सड़ गल के खत्म हो सकती है या फिर आप उसे खत्म कर सकते हो, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम ऐसा कैपेबल है कि उसको खत्म कर दे, वो बायोडिग्रेडेबल होती है, ठीक है। कायदे से जो आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं, उनकी जो डाइजेशन की प्रक्रिया है वो इतनी तगड़ी होती है, वो जिन चीज को सड़ा गला दे वो बायोडिग्रेडेबल होती है। But DDT is a thing which is what? Non biodegradable, ठीक है। तो नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस है, this can not be degraded in the environment. तो ये जैसे हैं वैसे हैं, इनका कछु नहीं बिगड़ता। देखो दो टाइप के गुंडे होते हैं, एक होते हैं, ठीक है, नॉर्मल गुंडे, एक होता है भाई, मतलब इलाके का भाई। तो नॉर्मल गुंडे में तो तुम भी 2-3 थप्पड़ मार दोगी, बट जो इलाके का भाई होगा उसका कुछ नहीं बिगड़ता, ठीक है। वो बिगड़ता है तो फिर वो दूसरा भाई बिगाड़ पाता और कोई नहीं बिगाड़ पाता, ठीक है। तो it is just like इलाके का भाई, ठीक है, तो इसका कुछ नहीं बिगड़ता। तो answer to this question will be, ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर जो है that is C, C. चलिए नेक्स्ट थिंग is, अगला क्वेश्चन, पृथ्वी की सतह पर पतली परत जिसमें सारा जीवन मौजूद है, ठीक है, जो लेयर है, ठीक है, जो उस लेयर को हम क्या कहते हैं जिसमें आपका जीवन पनपता है? भूमंडल बोलते हैं, बायोस्फीयर बोलते हैं, जलमंडल बोलते हैं, या वातावरण या फिर वायुमंडल बोलते हैं। सर आप भी भाई लग रहे, अरे तो यही अपन, इससे पहले अपन यही करता था, पढ़ाता थोड़ी था, अपन हफ्ता वसूली करता था। किसी ने बोला और कुछ कर लोगे, अपन ने कहा अपन पर्यावरण पढ़ा देगा, तो अपन ने क्लास लगा डाली पर्यावरण की। क्लास में पहली बार आया, एक बहुत ज्यादा क्वेश्चन कर रहा था, सर ये बताओ ये बताओ ये बताओ, अपन कोपचे में ले गए उसे, ठीक है, अपने जो बिड़ू लोग हैं उसको कोपचे में ले गए, बोले साले ज्यादा पूछता है।
चलिए, तो answer to this question will be, ठीक है, क्या होगा, that is 16 का बी, वेरी गुड। तो इस लेयर को हम क्या कहते हैं, ठीक है, जिसमें आपका जीवन पनपता है, जिसमें जीवन पनपता है उसे हम बोलते हैं जैव मंडल। तो जहां बायो वर्ड लग जाए, ठीक है, जहां बायो वर्ड लग जाए, ये बायो का मतलब ही होता है लाइफ, जीवन, ठीक है। तो bio is related with the life, जीवन से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये जीवन है, इस जीवन का विटामिन डी पाया जाता है दूध में, अंडे में, लीवर में, कोई नहीं। विटामिन डी दूध, अंडा, लीवर, कोई नहीं। सर आप दादा भाई होगा, मेरे को दादा भाई, बूढ़ा भाई, नाना भाई, चाचा भाई, जो मर्जी है बना दे, आंसर दे दे इसका। अब तूने बोल ही दिया तो बोल दे आंसर।
बताइए बाय बाबूजी, विटामिन डी पाया जाता है अंडे, दूध, लीवर, कोई नहीं।
चलो very good, answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है that is D. किसी में भी विटामिन डी नहीं मिलता है। विटामिन डी सूर्य का प्रकाश बनाता है। जब आपका एक तरह का वसा, वो वसा क्या है, एर्गोस्टेरॉल, जो कि इसमें भी होता है, इसमें भी होता है, इसमें भी होता है, जब आप इसे कंज्यूम कर लेते हो, ठीक है, तो आपकी बॉडी इनसे वो फैट लेने लगती है और उस फैट से जैसे ही सनलाइट रिएक्ट करेगी वैसे ही आपका विटामिन डी कोलेकैल्सीफेरॉल की निर्माण हो जाएगा। इसलिए विटामिन डी का अल्टीमेट सोर्स बोला जाता है क्या, ultimate and one and only one source, that is sunlight, ठीक है। Next thing is polio vaccine.
Polio की वैक्सीन दो बूंद जिंदगी की आविष्कार किसने किया?
हैरिसन और सिम्पसन ने, जोनास ई सॉल्क ने, ल्यूवेनहॉक और ल्यूवेनहॉक ने, या कार्ल लैंडस्टीनर ने, बताओ किसने किया? तो पोलियो की वैक्सीन आपका, ठीक है, किसने खोजी थी? पोलियो की वैक्सीन किसने खोजी थी? पोलियो की वैक्सीन किसने खोजी थी, जल्दी बताओ। 18 का सी, वेरी गुड।
सर आपने कहा था चाय बेचते थे, सनी सर लाए आपको। तो एक बार क्या हुआ, जब अपन भाईगिरी करता था तो एक दिन अपन पुलिस के बेटे को समझाया, वो भी बहुत क्वेश्चन कर रहा था, तो बहुत क्वेश्चन कर रहा था, अपन उसको भी ले गए खोपचे में, अपन को पता नहीं था वो पुलिस का बेटा है। फिर पुलिस आई, अपन को खोपचे में ले गई, फिर जो मारा उन्होंने, उसके बाद अपन ने लगाया ठेला, अपन ने बिजनेस चेंज किया। वहाँ सनी सर आए, चाय पी, बोला और कुछ करते हो? मैंने कहा पढ़ा लेते सर। ये थी पूरी स्टोरी, ठीक है। चलो तो देखिए, हैरिसन और सिम्पसन ने आपका क्लोरोफॉर्म की डिस्कवरी करी थी। जो क्लोरोफॉर्म आपने देखा होगा, जो एनेस्थीसिया और सुंघा देते तो आदमी चटक जाता है। जोनास ई साल्क, ये आपकी साल्क वैक्सीन थी, इसी साल्क वैक्सीन को आप पोलियो वैक्सीन बोलते हो, बट आज के टाइम में 7 वैक्सीन चलती है, 2 बूंद जिंदगी की। ल्यूवेनॉक और ल्यूवेनॉक बेसिकली ये आपके बैक्टीरिया की डिस्कवरी और माइक्रोस्कोप की डिस्कवरी के लिए ज्यादा फेमस है। और पहली लिविंग सेल, पहली जीवित कोशिका भी इन्हीं ने देखी थी, जो कि स्पाइरोगायरा थी। और कार्ल लैंडस्टीनर आपके ब्लड ग्रुप, रक्त समूह की, ठीक है, रक्त समूह की बेसिकली करते हैं क्या सर, कहानी बड़ी बढ़िया बनाते हो। <laughs> मैं राइटर भी था पहले, बहुत स्ट्रगल किया मैंने, राइटर भी था मैं, भगा दिया मेरे को, मैंने नहीं स्टोरी सुनाई थी, ऐसी स्टोरी ऐसी स्टोरी क्या बताऊं। चलो तो कवक हमेशा होते हैं, कवक क्या होते हैं? फंगाई are always विषमपोषी, मृतोपजीवी, स्वपोषी या पैरासिटिक। ये क्वेश्चन हम तीसरी बार कर रहे हैं और दोनों बार में ना 50% से ज्यादा पॉपुलेशन ने इसका गलत आंसर दिया। सर मेरा सीटेट का पेपर था आज, पोस्टपोन हो गया। हाँ, अब उसकी नई डेट आएगी तो उसका थोड़ा इंतजार करें, सीटेट जल्दी ही उसकी एक नई डेट देगा। चलिए तो वेरी गुड। तो कवक आपके हमेशा क्या होते हैं? फंगस are always, ठीक है, that is कहा गया विषमपोषी, ठीक है। तो ये हमेशा कैसे होते हैं? विषमपोषी होते हैं। इसी विषमपोषी के अंदर कुछ फंगस कैसी होती है? सहजीवी होती है, सिम्बायोटिक होती है। कुछ कैसी होती है? मृतोपजीवी होती है, सेप्रोफाइटिक होती है। और कुछ कैसी होती है आपकी, ठीक है, आपकी कैसी होती है? पैरासिटिक होती है, परजीवी होती है। तो इसी विषमपोषी के अंदर ये सब आ जाएंगे।
परजीवी, स्वपोषी, ठीक है, सॉरी स्वपोषी नहीं, स्वपोषी नहीं, फंगस कभी भी स्वपोषी नहीं होती, ऑटोट्रॉफिक नहीं, सहजीवी, मृतोपजीवी, ठीक है। तो answer to this question will be 18 का आंसर क्या है, ए। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 अगर जल्दी से करें तो पौधे मिट्टी से अवशोषित करते हैं क्या, ठीक है, हाइड्रोस्कोपिक जल, केशिकाय जल, ठीक है, आपका गुरुत्वाकर्षण जल और आपका दोनों हाइड्रोस्कोपिक जल या फिर गुरुत्वाकर्षण जल। तो मिट्टी से कौन सा पानी एब्जॉर्ब होता है? ये यूपी टेट की है, सी टेट की है? ये अभी फिलहाल यूपी टेट की है, 10 बजे से थोड़ी देर में सी टेट की चालू हो जाएगी। काहे टेंशन ले रहे हो, काहे टेंशन ले रहे हो रे बाबू? आ गया मेरा भतीजा। यूपी टेट का एग्जाम कब होगा? नेक्स्ट मंथ में बोल रहे सर। आप हिमेश रेशमिया लगते हो। ओ दैया, thank you. ओ हुजूर लुट गए मेरे खजूर, मैंने उगाए मैंने खाए, लेके भाग गए मेरे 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 खजूर। चलो तो वेरी गुड। आपका जो पौधे जो है वो हमेशा आपका कौन सा आपका पानी को एब्जॉर्ब करते हैं, that is केशिकाएं जल को, that is capillary water को, ठीक है। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर जो है वो है आपका बी, ठीक है। Answer to this question will be B. Next thing is, Bharat में शंकुधारी वन पाए जाते हैं, ठीक है। भारत में आपके जो शंकुधारी वन है वो आपके कहाँ पाए जाते हैं? कोनीफेरस, कोनीफेरस आपके बेसिकली फॉरेस्ट पूछ रहा है कहाँ पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश में, हिमालयी क्षेत्र में, सतपुड़ा हिल में या फिर राजस्थान में? जल्दी बताए। ओ, ऐसा है, अब ज्यादा हो रही है, इमरान हाशमी लगते हो आप, ये ज्यादा हो रही है। तुम क्या सोच रहे हो? हिमेश रेशमिया बोला तो हिमेश रेशमिया की मैंने तरह गा दिया, इमरान हाशमी बोलोगे तो इमरान हाशमी वाले अब सीन दिखाऊं तुम्हें, बड़े तेज हो रहे हो, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है। ये तो बहुत ज्यादा बोल दिया तुमने, इमरान हाशमी लग रहा हो। चलो answer to this question will be, ठीक है, तो वेरी गुड। भारत में जो आपके कोनीफेरस फॉरेस्ट जो है, शंकुरूपी वन जो पाए जाते हैं वो आपके हिमालयन रीजन में पाए जाते हैं। तो answer to this question will be, ठीक है, that is बी। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आपसे ये पूछता हुआ कि जिम्नोस्पर्म में बीज डैश होते हैं, ठीक है। तो जो आपके अनावृत बीजी पौधे होते हैं, ठीक है, उनमें जो बीज होते हैं वो कैसे होते हैं? हमेशा नग्न होते हैं, हमेशा ढके हुए होते हैं, कुछ नग्न और कुछ में ढके हुए होते हैं, या फिर आपके वो अनुपस्थित होते हैं। बताइए 17th का आंसर बता दीजिए। 17 17 17 बताया तो था ये जॉन ई साल्क, बी बताया ना, साल्क वैक्सीन, पोलियो वैक्सीन को साल्क वैक्सीन बोलते हैं, बी। तो बताओ इसका आंसर क्या होगा? तो very good, answer to this question will be, इस प्रश्न का जो उत्तर है वो होगा आपका कैसे पाए जाते हैं? हमेशा नग्न पाए जाते हैं, ठीक है। तो answer to this question will be A. चलो अब आ जाओ थोड़ा सा ज्योग्राफी करें, ठीक है, फिर आपका पॉलिटी करें और फिर आपका यूपी स्पेशल करें, ठीक है। तो जल्दी जल्दी आ जाओ पॉलिटी पे, ठीक है। कौन सा आपका इनमें से सेवन सिस्टर्स का पार्ट नहीं है? मतलब आपकी जो सेवन सिस्टर आती है, सात बहनें आती है, उनमें से इनमें से कौन सा आपका भाग नहीं है? मेघालय, सिक्किम, अरुणाचल या फिर त्रिपुरा। मेघालय, सिक्किम, अरुणाचल या फिर त्रिपुरा। तो बताइए सेवन सिस्टर का कौन सा इनमें से पार्ट नहीं है? सेवन सिस्टर्स का कौन सा इनमें से पार्ट नहीं है? ठीक है, तो देखिए आपकी सेवन सिस्टर्स में आपके कौन से आते हैं, ठीक है। सेवन सिस्टर्स में आता है आपका मिजोरम, मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल, त्रिपुरा, आसाम और आपका मणिपुर, ठीक है। तो ये जो सिक्किम है ये इसका पार्ट नहीं है। सिक्किम को the only brother of seven sister बोला जाता है, एकमात्र भाई है ये, ठीक है। ये हो रहा है वो कौन, एस से सिक्किम, एस से सनी देओल। तुमने एक पिक्चर, सनी देओल कह रहा हूँ, सुनील शेट्टी, ठीक है। अच्छा वाला लगता मुझसे समझते नहीं है, इतनी सारी बहनें और पकड़ा दी है, ठीक है। तो तुमने देखी होगी एक मूवी होगी जिसमें सुनील शेट्टी की 5 या 4 बहनें थी, ठीक है। तो वैसे ये हो रहा है सिक्किम, एस से सिक्किम, एस से आपका क्या, सुनील शेट्टी, ठीक है। तो ये सुनील शेट्टी जो है, ठीक है, इसकी क्या है, 7 बहनें हैं। तो answer to this question will be आपकी बी। चलिए नेक्स्ट थिंग is, ये आपके लिए एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मैंने स्लाइड में डाल दी है, ठीक है। मैं टेलीग्राम पे शेयर करूंगा तो ये आपको एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मिल जाएगी इसमें। लार्जेस्ट एरिया अरुणाचल प्रदेश का है, सबसे छोटा त्रिपुरा है, सबसे ज्यादा आपकी जनसंख्या असम में, सबसे कम मिजोरम में, सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व जो है वो असम में, ठीक है, सबसे कम अरुणाचल में, सबसे ज्यादा लिटरेसी रेट, ठीक है, आपकी मिजोरम में, सबसे कम अरुणाचल में, सबसे बड़ी आपकी रिवर आइलैंड जो है वो मजूली है, वो असम में है।
लॉन्गेस्ट ब्रिज भूपेन जो है वो आपका भूपेन हजारिका ब्रिज जो कि आपका लोहित रिवर पे है, वो आपका असम में है, ठीक है। तो answer to this question will be, जो भी मूवी हो बेटा, क्रोध हो, ठीक है, कोई सी भी हो। चलिए next thing is where is the Gobi desert located? Gobi मरुस्थल कहां पर स्थित है, ठीक है, गोबी मरुस्थल कहां पे स्थित है? इटावा में, बहुत बढ़िया, इटावा में, कन्नौज में, बिजनौर में, कोल्लूर में। अरे बता तो दिया बेटा, एस से सुनील शेट्टी, एस से सिक्किम, एस से सुनील शेट्टी, एस से Sikkim. Sikkim is not the part of Seven Sisters. चलिए वेरी गुड, ठीक है। तो आपका जो है मंगोलिया, ये जो मंगोलिया है आपका, मंगोल जो है वहां पे आपका गोबी डेजर्ट लोकेटेड है, और गोबी डेजर्ट आपका एशिया का सबसे बड़ा डेजर्ट है, सबसे बड़ा रेगिस्तान है। बाकी आपकी बोत्सवाना में कालाहारी डेजर्ट है, तुर्कमेनिस्तान में आपका काराकुम और किजिलकुम डेजर्ट है, अंटार्कटिका आपका खुद ही एक डेजर्ट है। चलिए कौन सा आपका बांध, ठीक है, आपका कर्नाटक में स्थित है? तुंगभद्रा, गांधी सागर बांध, श्रीशैलम बांध या मुल्लपेरियर बांध? अय्यो अप्पा, कर्नाटक में कौन सा बांध है जी? तुंगभद्रा, गांधी सागर है, श्रीशैलम और ये मुलैया पेरियार। पेरियार। टुडे I am थोड़ा थोड़ा जिंदा this class, rest day you थोड़ा थोड़ा मरे इन this class. Okay sir एक बार परेश रावल की दारू नहीं रे बाबा, दवाई दवाई, दारू नहीं है, दवाई है। चलो तो answer to this question will be, ठीक है, इस प्रश्न का जो उत्तर है that is आपका कौन सा होगा, ठीक है, बताओ जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। चलिए तो answer to this question will be Tungabhadra dam, ठीक है, जो तुंगभद्रा बांध है वो आपका कर्नाटक में है। आप लोगों का होमवर्क ये है कि ये जितने भी डैम है ये कौन सी नदी पे लोकेटेड है, ये आप कमेंट बॉक्स सेक्शन जब आपका खुल जाएगा वीडियो कंप्लीट होने के बाद उसमें आप बताएंगे। तो तुंगभद्रा, ठीक है, आपका कर्नाटक में, गांधी सागर आपका, ठीक है, ये एमपी में, श्रीशैलम आपका बेसिकली आंध्र प्रदेश में, और पेरियार नेशनल पार्क आपका केरल में है, तो पेरियार वहां पे, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is, अब ये आपकी पॉलिटी आ गई। तो who establish the Atomic Energy Commission of India in 1948? 10 August 10 अगस्त 1948 को, ठीक है, आपका भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग AEC की स्थापना किसने करी थी? अय्यंगर ने, श्रीनिवासन ने, विक्रम साराभाई है, या फिर आपका भाभा ने? बताइए सर, आप साउथ के हीरो है क्या? हाँ जी। गुरुजी आपके कितने बच्चे? मेरे बहुत बच्चे, इंडिया पूरा मेरे बच्चे में, मतलब इंडिया में मेरे बहुत सारे बच्चे, इंडिया पूरे मेरे बच्चे में नहीं। तो बताइए, answer to this question will be 25 का, वेरी गुड। तो answer to this question will be, आपने एक सुना होगा भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, तो आपका होमी भाभा ने, ठीक है, आपका एटॉमिक एनर्जी कमीशन की स्थापना करी थी 10 अगस्त 1948 को। चलिए ठीक है, नेक्स्ट थिंग is, अभी रिसेंट करंट में, ये करंट अफेयर्स है, ठीक है, आपके एक आध क्वेश्चन करंट अफेयर्स है भाई पूछ लिया जाता है, किसमें, यूपी टेट या फिर आपका सुपर टेट में। रिसेंट में, हाल फिलहाल में, करंट में, मतलब 2021 में non permanent member of UN Security Council. देखिए आपकी जो यूएन है उसके 5 परमानेंट सदस्य होते हैं, जिसमें आपका कौन कौन से, चाइना है, ठीक है, आपका रशिया है, आपका फ्रांस है, आपका यूएस है, यूके है, ये परमानेंट है, ये स्थायी सदस्य है। 15 आपके अस्थायी सदस्य होते हैं जो हर साल बदलते रहते हैं। तो हाल फिलहाल में रिसेंट में एक कंट्री है जो कि आपकी इसकी क्या बनी है, अस्थायी सदस्य बनी है, किसकी, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की, ठीक है। 192 में से उसे 184 या 83 देख लेना करंट अफेयर्स में वोट मिले थे। पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया या फिर ऑल ऑफ these. अबे ओ 26 में एक करंट सारी थोड़ी हो जाएगी, एक मना होगा कोई। चलिए, तो answer to this question will be, जहां तुम्हें लगता है कि ऑल ऑफ the above होना चाहिए वहां है इसका आंसर क्या, भारत। तो इससे पहले भारत आपका 2011 और 12 में नॉन परमानेंट मेंबर था, 2011-12 के बाद अब ये जाके आपका बनाया क्या, नॉन परमानेंट मेंबर, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is, ठीक है, in which schedule of the constitution of India, ठीक है, ये आपने किया होगा, आपको सर ने संविधान पढ़ाया होगा, सनी सर ने, is the list of states and union territory given, ठीक है, first schedule, second schedule, fourth schedule या सिक्स्थ शेड्यूल, ठीक है। तो भारत के संविधान की किस अनुसूची में राज्यों और केंद्र शासितों प्रदेशों की सूची दी गई है? पहली अनुसूची, दूसरी अनुसूची, चौथी अनुसूची या छठी अनुसूची? नहीं बेटा, ये सीटेट में नहीं हेल्प करेंगे, सीटेट की अभी 10 बजे से स्टार्ट होगी। मैं जा रही हूँ सर, मेरा नेट खत्म हो रहा है, ओके बाय बाय।
चलिए, तो very good, answer to this question will be, ठीक है, जो आपका भारत के संविधान में कौन सी सूची में राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को शामिल किया गया है, that is a. ठीक है, इसको याद करने के लिए एक ट्रिक होती है, ट्रिक है the tears of old PM. ठीक है, मतलब हमारे पुराने प्राइम मिनिस्टर के आंसू। फर्स्ट शेड्यूल टेरिटरी होता है, ठीक है, सेकंड शेड्यूल एनरोलमेंट होता है, तीसरा आपका ओथ होती है, ठीक है, अफर्मेशन या ओथ, ठीक है, चौथा आपका राज्यसभा होता है, पांचवा शेड्यूल एरिया, छठवां अदर शेड्यूल एरिया, सातवां फेडरल स्ट्रक्चर, आठवां ऑफिशियल लैंग्वेज, नवा लैंड रिफॉर्म, 10वां डिफेक्शन, 11वां पंचायत, 12वां म्युनिसिपैलिटी। ठीक है, तो ये आपके ऐसे याद करे जाते हैं। चलिए, when was Agra presidency, ये यूपी स्पेशल है। Agra presidency separated from Bengal presidency. Agra presidency को बंगाल प्रेसिडेंसी से कब अलग किया गया था? 1776, 1792, 1833 या 1858। सीटेट की क्लास नहीं है सनी पांडे, बस थोड़ी देर रुक जाओ, ठीक है, 4 से 5 मिनट रुक, 2 मिनट रुक जाओ, उसके बाद सीटेट की 10 बजे से स्टार्ट हो जाएगी। किस टाइम से क्लास स्टार्ट होती है? 9 से 10 UPTET, 10 से 11 सीटेट, सीटेट सीटेट सीटेट। चलिए, तो 28 का आंसर जो है, 28 का आंसर है आपका 1833 में आपकी क्या करी गई थी, आगरा प्रेसिडेंसी को बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग किया गया था। चलिए, next thing is who was the first chief minister of Uttar Pradesh. Uttar Pradesh के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? ये तो आप इजीली बता सकते हैं, बताइए। उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? मैम आएंगी आज, रहा नहीं जाता, मैडम देखने आए हैं, राक्षस देख ले, देख देख मैडम बन के पढ़ाऊं।
Who was the first Chief Minister of Uttar Pradesh? Sucheta Kripalani, Charan Singh, Govinda Ballabh Pant and Chandrabhanu Pratap. Oh, sorry, Gupta it is. Sorry, my pardon.
चलो, the answer to this question will be C, Govind Ballabh Pant. Very good, ठीक है, तो गोविंद बल्लभ पंत आपके क्या थे पहले, ठीक है, क्या थे? चीफ मिनिस्टर थे। चलिए, very good. Next thing is which is the official language of Uttar Pradesh. Uttar Pradesh की आपकी ऑफिशियल राजभाषा कौन सी है? संथाली, डोगरी, हिंदी या फिर पाली?
सीटेट अब ऑफलाइन एग्जाम होगा शायद, ऐसा तो कुछ भी नहीं होगा। कुछ भी अफवाह उड़ाते हो।
चलो तो लास्ट क्वेश्चन है, वेरी गुड। तो आपकी मध्य प्रदेश की जो आपकी बेसिकली ऑफिशियल लैंग्वेज है that is आपकी हिंदी, ठीक है। तो ये थी आपकी आज की यूपीटेट की क्लास। थोड़ी देर में मिलते हैं हम किस में, सीटेट की क्लास में, ठीक है। तो जो सीटेट का पेपर दे रहे हैं आना ना भूले, ठीक है। स्टार्ट करते हैं आपकी सीटेट की क्लास। तो फिर मिलेंगे आपका कल, ठीक है, वापस से 9 बजे यूपीटेट की क्लास में कुछ नए क्वेश्चनों के साथ, कुछ नए प्रश्नों के साथ। तो till then have a nice day, bye bye, good day, take care, thank you. सब मैं रोटी बनाते हुए आपका वीडियो देख रहा हूँ। इसकी आपकी जो PDF है वो आपके टेलीग्राम भवानी बाबा पे मैं डाल दूंगा, ठीक है। चलिए तो thank you. कहाँ गए? क्या हो गया? वो एडिटर चाहिए, दूसरी क्लास स्टार्ट करनी है, बस वो ओपन कर लो स्लाइड। अच्छा ये तो बंद कर दो।